सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृत कक्षायां सर्वेषां स्वागतम् अस्ति। एससीईआरटी द्वारा संचालित पढ़ई तुहर द्वार के इस ऑनलाइन कक्षा का आप सभी निश्चित रूप से लाभ ले रहे होंगे और घर बैठे ही अपने ज्ञान में वृद्धि कर रहे होंगे। मैं श्रीमती अंजना साव, शासकीय हाई स्कूल अमेरी से आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ाई के इस क्रम में, ऑनलाइन कक्षा के इस क्रम में कक्षा आठवीं मनोरमा के चतुर्दशः पाठः नीतिनवनीतम् का अध्ययन करने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, इस पाठ में नीति परक श्लोकों का समावेश किया गया है, जो निश्चित रूप से ज्ञानवर्धक है और हमारे जीवन को उज्जवल बनाने में सहायक है तथा हमें हमारे लक्ष्य तक पहुंचने में निश्चित रूप से मददगार साबित होंगे। इस पाठ के श्लोक के कठिन शब्दों के अर्थ को देखते हुए, उन शब्दों के व्याकरणिक तत्वों को समझते हुए, पाठ के श्लोकों के विभिन्न श्लोकों के अर्थ को समझते हैं और उसके भाव को ग्रहण करने का प्रयास करते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम चलते हैं इस पाठ के पहले श्लोक में। पहला श्लोक है हमारा। सर्वप्रथम इस श्लोक का हम सस्वर वाचन करते हैं। तो चलिए बच्चों, आप तैयार हो जाइए इस श्लोक का सस्वर वाचन करने के लिए। यस्मिन् जीवति जीवन्ति बहवः सह तु जीवति, कुरुते किं न काकोऽपि चञ्च्वा स्वोदरपूरणम् चञ्च्वा स्वोदरपूरणम्। देखिए बच्चों, यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए गए हैं, उन्हें हम पहले देख लेते हैं। यस्मिन, यस्मिन का अर्थ होता है जिसके, जीवती जीवित रहने पर, काकोपि, यहाँ काकः धन अपि विसर्ग संधि है और काकोपि का अर्थ होता है कौवा भी। चंचवा, चंचवा का अर्थ होता है चोंच से, स्वोदर, स्व धन उदर, यहाँ गुणस्वर संधि है और स्वोदर का अर्थ होता है अपना पेट। यस्मिन जीवति जीवंती, जिसके जीवित रहने पर, जीवंती जीवित होते हैं। बहवः सह तु जीवति। बहुत से लोग सह वह तू जो है, वह अव्यय है तो जीवती जीवित होता है। जिसके जीवित होने पर बहुत से लोग जीवित होते हैं, वह जीवित होता है। अर्थात वास्तव में उसी का जीवन सार्थक है, जो परोपकार करता है, जो दान करता है, जो त्याग करता है। देखिए बच्चों, यहाँ पहले चित्र में एक वृद्धा को कोई बालक रोड पार करा रहा है, अर्थात वह उस वृद्धा की रोड पार कराकर मदद कर रहा है, परोपकार कर रहा है। और वहीं दूसरे चित्र में गरीबों को पंक्ति में बैठाकर भोजन कराया जा रहा है, अर्थात यहाँ भी परोपकार दिखाई दे रहा है। कहने का अर्थ है कि वे व्यक्ति जो परोपकार करते हैं, दान करते हैं, वास्तव में वे ही जीते हैं, उनका ही जीवन सार्थक होता है। अब हम यदि प्राचीन काल की बात करें तो प्राचीन काल में भारतीय संस्कृति को महान बनाने में जिन महान व्यक्तियों का योगदान रहा है, उनमें एक हैं महर्षि दधीचि। उनकी, उनका त्याग सर्वोपरि है। उन्होंने देवताओं की रक्षा के लिए अपने अस्थियों का दान कर दिया, अर्थात वे महान त्यागी हैं। वे परोपकार के लिए अपने शरीर, अपनी अस्थियों का दान कर दिए। इसी तरह यदि हम आधुनिक युग की बात करें तो मदर टेरेसा को कोई नहीं भूलता। मदर टेरेसा दीन दुखियों की सेवा के लिए अपना सर्वस्व जीवन न्यौछावर कर दी और आज भी उनके मृत्यु उपरांत भी लोग उन्हें याद करके इस संसार में जीवित रखे हुए हैं, अर्थात वे हमारी यादों में जीवित हैं। इसलिए तो कहा गया है बच्चों, यस्मिन जीवति जीवंती वह वह सह तु जीवति, जिसके जीवित रहने से बहुत से लोग जीते हैं, वास्तव में उन्हीं का जीवन जो परोपकार करते हैं, उन्हीं का जीवन सार्थक है। कुरुते किम न काकोपि, कुरुते किम न काकोपि, अन्यथा क्या काकोपि कौवा भी चंचवा चोंच से स्वोदर पूर्णम अपने पेट की पूर्ति नहीं करता।
कहने का अर्थ है कि अपने लिए तो एक पक्षी कौवा भी जी, जी कौवा भी जीता है, कौवा भी कार्य करता है। अर्थात अपने स्वार्थ के लिए, अपने लिए तो कौवा भी सोच लेता है, कौवा भी कार्य करता है। तो हम तो मानव प्राणी हैं, हम तो मानव हैं, तो हमें सिर्फ़ अपने विषय में न सोचकर इस संसार में सभी के लिए सोचना चाहिए। अर्थात हमें परोपकार करना चाहिए, ध्यान दान करना चाहिए और त्याग करना चाहिए। कहने का अर्थ है प्यारे बच्चों, हम सभी को अपने जीवन में मदद, परोपकार और दान जैसे गुणों को अपनाना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम चलते हैं दूसरे श्लोक में। यो ध्रुवाणि परित्यज्य अध्रुवाणि निषेवते, ध्रुवाणि तस्य नश्यन्ति, अध्रुवं नष्टमेव हि। यो ध्रुवाणि परित्यज्य अध्रुवाणि निषेवते, ध्रुवाणि तस्य नश्यन्ति, अध्रुवं नष्टमेव हि। देखिए बच्चों, यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए गए हैं। ध्रुवाणी, ध्रुवाणी का अर्थ होता है स्थिर वस्तुओं को, निश्चित वस्तुओं को। परित्यज्य, परित्यज्य का अर्थ होता है छोड़कर। यहाँ परित्यज्य में परि धन त्यज धन, यहाँ ल्यप प्रत्यय जुड़ा हुआ है। परित्यज्य। निषेवते, निषेवते का अर्थ होता है सेवन करता है। अध्रुवम, अध्रुवम का अर्थ होता है अनिश्चित, अस्थिर। चलिए बच्चों, अब हम इस श्लोक के अर्थ को देखते हैं। यो ध्रुवाणी परित्यज्य, जो स्थिर वस्तुओं को, निश्चित वस्तुओं को परित्यज्य छोड़कर, जो स्थिर वस्तुओं को, निश्चित वस्तुओं को छोड़कर अध्रुवाणी निषेवते, अनिश्चित वस्तुओं का सेवन करता है, उपयोग करता है। ध्रुवाणी तस्य नश्यन्ति, स्थिर वस्तुएँ, निश्चित वस्तुएँ, तस्य यह तद पुल्लिंग का षष्ठी विभक्ति एक वचन, उसका नश्यन्ति नष्ट हो जाता है। अध्रुवम नष्टमेव ही, अनिश्चित नष्टमेव, नष्ट ही ही का अर्थ होता है, यह अव्यय है और जिसका अर्थ है निश्चित रूप से, अर्थात अस्थिर वस्तुएँ तो नाशवान होते ही हैं, नष्ट होते ही हैं। अर्थात जो व्यक्ति स्थिर वस्तुओं को छोड़कर अस्थिर वस्तुएँ, अनिश्चित वस्तुओं का सेवन करता है, उपयोग करता है, उपभोग करता है, उनके लिए स्थिर वस्तुएँ तो नष्ट हो जाते हैं और अस्थिर वस्तुएँ, अनिश्चित वस्तुएँ तो स्वयं ही नाशवान होती हैं। अर्थात देखिए बच्चों, मैं एकदम एक छोटा सा उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, जो एक, जो एकदम ही सरल है, सामान्य दैनिक जीवन में प्रयोग होने वाले हैं। जैसे आप कभी किसी दुकान में दस रुपए लेकर जाते हैं और जा करके वहाँ दुकान वाले से बोलते हैं कि मुझे कुछ खाने की वस्तुएँ दे दीजिए, तो वह दुकान वाला कहता है कि बेटा अभी तो मेरे पास सिर्फ बिस्किट का एक ही पैकेट बचा है, तो आप यह बिस्किट का पैकेट ले लीजिए। लेकिन बच्चा बोलता है कि क्या मुझे आइसक्रीम इस दस रुपए में मिल सकता है? तो वह दुकान वाला बोलता है आप थोड़ी देर इंतजार करिए, हो सकता है जो मुझे यहाँ पर आइसक्रीम लाकर देते हैं वे मुझे लाकर देंगे तो मैं आपको वह आइसक्रीम दे दूंगा। वह बच्चा बैठकर उस आइसक्रीम का इंतजार करने लगता है। इस बीच कोई दूसरा व्यक्ति आता है और वह उस बिस्किट को खरीद कर ले जाता है। यहाँ पर उस बच्चे को, बच्चा इतनी देर इंतजार करने के बाद भी बहुत समय बीत जाता है और आइसक्रीम बांटने वाला आइसक्रीम देने नहीं आता है। तो वहां पर उस बच्चे को जो उसके पास उपलब्ध था, जो उसे वह बच्चा उस उस बिस्किट को प्राप्त कर सकता था, पर वह न तो उस बिस्किट को प्राप्त कर पाया और न ही उसे आइसक्रीम ही प्राप्त हुई। अर्थात यहाँ इस श्लोक का भाव यही है कि जो वस्तुएं निश्चित रूप से हमें प्राप्त हो रही है उसे हमें ग्रहण करना चाहिए, अनिश्चित वस्तुओं की ओर हमें ध्यान नहीं लगाना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ के तीसरे श्लोक को देखते हैं। जननी जन्मभूमिश्च जाह्नवी च जनार्दनः जनकः पंचमश्चैव जकाराः पंच दुर्लभा। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए गए हैं। जाह्नवी, जाह्नवी का अर्थ होता है गंगा। जनार्दनः, ईश्वर, पंचमश्चैव, पंचमः धन च धन एव। पंचमः धन च यहाँ विसर्ग संधि है और च धन एव यहाँ वृद्धि स्वर संधि है। पंचमश्चैव का अर्थ होता है ये पाँचों ही। जकारा जकारा का अर्थ होता है ज वर्ण से प्रारंभ होने वाले शब्द। दुर्लभा, दुर्लभ हैं। इसके बाद देखिए बच्चों, जननी जन्मभूमिश्च। जननी का अर्थ है माता, जन्मभूमिश्च और जन्मभूमि, माता और जन्मभूमि। जाह्नवी, जाह्नवी का अर्थ है गंगा, च जनार्दनः और ईश्वर। माता जननी अर्थात माता जो हमें जन्म देने वाली है, जन्मभूमि अर्थात जिस स्थान पर हमारा जन्म हुआ है, तो माता और जन्मभूमि, जाह्नवी च जनार्दनः, गंगा और ईश्वर। जनकः, जनकः का अर्थ है पिता, तो जननी माता, जन्मभूमिश्च जन जन्मभूमि, माता और जन्मभूमि, गंगा और ईश्वर तथा पिता, पंचमश्चैव, ये पाँचों ही जकारा ज वर्ण से प्रारंभ होने वाले शब्द। पंच दुर्लभा, ये पाँचों ही दुर्लभ हैं, अर्थात माता हमें पुनः प्राप्त नहीं हो सकती। जन्मभूमि जिस स्थान पर हमें हमारा जन्म हुआ है वह तो बहुत ही महान है, और गंगा नदी तथा ईश्वर और पिता, ये पाँचों ज वर्ण से प्रारंभ होने वाले शब्द या हमारे जो ये महान व्यक्ति है, महान स्थान है, ये पाँचों दुर्लभ हैं, अर्थात हमें पुनः प्राप्त नहीं हो सकते। अहिं नृपं च शार्दूलं कीटिं च बालकं तथा परश्वानं च मूर्खं च सप्तसुप्तान्न बोधयेत्, सप्तसुप्तान्न बोधयेत्। कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। अहि, अहि का अर्थ होता है सर्प। शार्दूलम, शार्दूलम का अर्थ होता है सिंह। कीटिंज अर्थात मधुमक्खी। कीटिंज का अर्थ बर भी होता है, जिसे साधारण बोलचाल की भाषा में बर्रो भी कहा जाता है। परस्वान अर्थात दूसरे का कुत्ता। सुप्तान सोते हुए, यह सुप्त मूल शब्द का द्वितीय विभक्ति का पद है। बोधयेत जगाना चाहिए। बोधयेत बुध मूल धातु है, विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद। जगाना बोधयेत का अर्थ होता है जगाना चाहिए। अहिम अहिम निपम च शार्दूलम अर्थात अहिम सांप को, देखिए बच्चों चित्र में सांप को, नृपम राजा को, शार्दूलम सिंह को, कीटिंज मधुमक्खी को, बालकम बालक को तथा वैसा ही परस्वानम दूसरे के कुत्ते को, च मूर्खम और मूर्ख व्यक्ति को। सप्त सुप्तान ये सातों सोते हुए को न नहीं बोधये जगाना चाहिए। अर्थात यदि सांप सो रहा है और यदि हम उसको जगा देते हैं तो वह हमें डस लेगा, हमें नुकसान पहुंचाएगा। और राजा, राजा को सोते हुए यदि हम जगा देते हैं तो वह क्रोधित होकर हमें सजा दे देगा। तथा सिंह, सिंह यदि सो रहा है और उसे हम जगा देते हैं तो वह हमें काट लेगा, हमें नुकसान पहुंचाएगा। और मधुमक्खी या बर्रो को यदि हम जगाते हैं तो वह हमें डंक मार देगी और हमें तकलीफ होगी। और बालक यदि सो रहा है और हम उसे जगा देते हैं तो वह बहुत रोता है। तथा दूसरे का कुत्ता जो है उसे यदि हम जगाते हैं तो वह हमें काट लेगा। और मूर्ख व्यक्ति यदि सो रहा है और उसे हम जगाते हैं तो वह व्यर्थ ही हमसे बहस करेगा और गलत कार्य करेगा। देखिए बच्चों, चित्र में एक मूर्ख व्यक्ति का चित्र जो दिया गया है उसमें वह व्यक्ति जिस टहनी में बैठा है उसी टहनी को काट रहा है। जब वह टहनी कटेगी तो वह उस टहनी के साथ स्वयं भी गिरेगा। इसे इस बात का आभास नहीं है, इसलिए तो वह मूर्ख है। इसलिए कहा गया है मूर्ख व्यक्ति यदि सो रहा है तो उसे सोने देना चाहिए, उसे नहीं जगाना चाहिए। इस श्लोक के अर्थ को हम एक बार और देखते हैं। सांप को, और राजा को, सिंह को और मधुमक्खी या बर को, बालक को और दूसरे के कुत्ते को तथा मूर्ख व्यक्ति को सोते हुए को नहीं जगाना चाहिए। अर्थात यदि वे सो रहे हैं तो उन्हें सोने देना चाहिए। यदि हम उन्हें जगाते हैं तो वे निश्चित रूप से हमें नुकसान पहुंचाएँगे, हमारा अहित। अब हम देखते हैं हमारा पांचवा श्लोक। विद्यार्थी सेवकः पान्थः क्षुधार्तो भयकातरः भण्डारी प्रतिहारी च सप्तसुप्तान् प्रबोधयेत्। विद्यार्थी सेवकः पान्थः क्षुधार्तो भयकातरः भंडारी प्रतिहारी च सप्तसुप्तान् प्रबोधयेत्। विद्यार्थी अर्थात विद्या अर्जन करने वाला, सेवकः सेवा करने वाला, पांथः पथिक, क्षुधार्थी भूखा व्यक्ति, भय कातर डरा हुआ, भंडारी भंडार गृह का रक्षक, प्रतिहारी प्रतिहारी का अर्थ होता है द्वारपाल, प्रबोधयेत, यहाँ प्र उपसर्ग है, बुध मूल धातु है और प्रबोधयेत जो है वह विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष का पद है और प्रबोधयेत का अर्थ होता है जगा देना चाहिए। विद्यार्थी सेवकः पांथः, विद्यार्थी अर्थात देखिए बच्चों चित्र में हम देखते जाएँगे, विद्यार्थी अर्थात विद्यार्जन करने वाला, सेवकः सेवक, और तीसरे चित्र में एक राहगीर को सोते हुए दिखाया गया है और नीचे के चित्र में एक भूखा व्यक्ति जो है वह सो रहा है तथा उसके बाजू में जो चित्र है एक डरा हुआ बालक डर से दौड़ता हुआ जा रहा है और उसके बाद द्वारपाल खड़े हुए हैं जो भंडार गृह के रक्षक हैं और उसके बाद के चित्र में एक रक्षक खड़ा हुआ। तो बालक को, सेवक को अर्थात हमारे सेवा करने वाले को तथा राहगीर को, भूखे व्यक्ति को, डरे हुए बालक को या डरे हुए व्यक्ति को, द्वारपाल को और रक्षक को, इन सातों को सोते हुए को निश्चित रूप से जगा देना चाहिए।
क्यों जगा देना चाहिए बच्चों? क्योंकि यदि विद्यार्थी पढ़ने की जगह पर सोता रहेगा तो वह अपना अमूल्य समय को सोने में व्यर्थ ही गंवा देगा। इसलिए उस, यदि कोई विद्यार्थी आवश्यकता से अधिक सो रहा है तो उसे जगा देना चाहिए, क्योंकि वह अपने समय का सदुपयोग करे और पढ़ाई करे। तथा सेवक सेवक यदि सोता रहेगा तो वह अपने कार्य को कब करेगा? इसलिए सेवक को भी जगा देना चाहिए। और राहगीर, उसे तो अपने मंजिल में पहुंचना है, अपनी मंजिल तय करना है, और वह राह में सोता ही रह जाएगा तो अपनी मंजिल कब पहुंचेगा? भूखा व्यक्ति भी यदि सो रहा है तो उसे भी अन्न ग्रहण करने के लिए जगा देना चाहिए। किसी डरे हुए व्यक्ति या बालक को भी हमें जगा देना चाहिए। द्वारपाल और रक्षक यदि सोते रहेंगे तो वे रक्षा कर, करने का कार्य कैसे पूरा कर सकते हैं? इसलिए ये सभी अपने कर्तव्य को पूर्ण करने के लिए ही यदि ये सातों कौन-कौन विद्यार्थी, सेवक, राहगीर, भूखा व्यक्ति, डरा हुआ व्यक्ति, द्वारपाल और रक्षक, ये सातों यदि सो रहे हैं तो उन्हें निश्चित रूप से हमें जगा देना चाहिए। हमारा छठवां श्लोक है, कामं क्रोधं तथा लोभं स्वादं श्रृंगार कौतुके अतिनिद्राम अतिसेवां च विद्यार्थी ह्यष्टवर्जयेत्। कामं क्रोधं तथा लोभं स्वादं श्रृंगार कौतुके अतिनिद्राम अतिसेवां च विद्यार्थी ह्यष्टवर्जयेत्। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। श्रृंगार, श्रृंगार का अर्थ होता है सजना, तैयार होना। कौतुक, कौतिक, कौतुक का अर्थ होता है खेल। यहाँ खेल का अर्थ क्रीड़ा से नहीं है। यहाँ पर खेल का अर्थ सिनेमा देखना या मोबाइल का दुरुपयोग करना, अत्यधिक मोबाइल का प्रयोग करना, लैपटॉप का प्रयोग करना या सिनेमा घर में जाकर सिनेमा देखना से है। अति सेवा, अति सेवा का अर्थ होता है अति आनंद। तो देखिए बच्चों, विद्यार्थी में क्या-क्या नहीं होना चाहिए। कामम, कामम का अर्थ है इच्छा।
क्यों इच्छा नहीं होनी चाहिए? क्योंकि हमारी इच्छा कभी पूर्ण नहीं होती। यदि हमारी एक वस्तु की पूर्ति हो जाए तो तुरंत ही किसी दूसरे वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा हमें तुरंत ही जागृत हो जाती है, तुरंत ही पनपती है। अर्थात किसी भी विद्यार्थी में कामम, इच्छा, क्रोध क्रोध कभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि यदि हम क्रोध करेंगे तो हमारे अच्छे कार्य भी पूर्ण नहीं हो पाएँगे। तथा वैसा ही लोभम, लालच, स्वादम स्वादम का अर्थ है स्वादिष्ट भोजन की चाह, श्रृंगार, सजना, क्योंकि यदि हम सजने में पूरा समय व्यतीत कर देंगे तो हम विद्या अध्ययन कब करेंगे? कौतुके अर्थात खेल, अर्थात हम सिनेमा देखने में, लैपटॉप का अत्यधिक प्रयोग करने में तथा मोबाइल का दुरुपयोग करने में हम अपना पूरा समय बिता देंगे तो हमें, हमारे पास पढ़ने के लिए वक्त ही शेष नहीं रहेगा। और अति निद्राम, बहुत ज़्यादा सोना, बहुत ज़्यादा नींद लेना, अति सेवाम अर्थात बहुत आनंद बहुत आनंद प्राप्त करने में। तो हम बच्चे आनंद कैसे प्राप्त करते हैं? घूमकर। यहाँ कभी यहाँ घूमने जाते हैं, कभी दूसरी जगह घूमने जाते हैं और अपने समय को व्यर्थ ही बर्बाद करते हैं, व्यर्थ करते हैं। तो हमें क्या करना है? अपने समय का हमें जो समय प्राप्त है उसका सदुपयोग करना है और ज़्यादा से ज़्यादा समय हमें विद्या अध्ययन में बिताना है, क्योंकि विद्यार्थी का अर्थ ही होता है विद्या अर्जन करने वाला। देखिए बच्चों, विद्यार्थी यष्ट, विद्यार्थी धन ही धन अष्ट, यहाँ ही धन अष्ट, यहाँ पर यणस्वर संधि है। ये आठों निश्चित रूप से वर्जयेत, वर्जित हैं या छोड़ देना चाहिए। इस श्लोक के अर्थ को हम एक बार और देखते हैं। इच्छा, क्रोध, वैसा ही लोभ, स्वादिष्ट भोजन, सजना, खेल, बहुत ज़्यादा नींद लेना और बहुत ज़्यादा आनंद, इन आठों को निश्चित रूप से विद्यार्थी को छोड़ देना चाहिए या ये आठों ही विद्यार्थियों के लिए वर्जित हैं।
देखिए बच्चों, अब हम सातवें श्लोक को देखते हैं। यह श्लोक चाणक्य नीति से लिया गया है। वरम प्राण परित्यागो मान भंगे जीवनात् प्राण त्यागे क्षणं दुःखम मान भंगे दिने दिने, मान भंगे दिने दिने। वरम प्राण परित्यागो मान भंगे जीवनात् प्राण त्यागे क्षणं दुःखम मान भंगे दिने दिने, मान भंगे दिने दिने। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। वरम श्रेष्ठ प्राण परित्यागे अर्थात मृत्यु, मान भंगे अपमानित, जीवनात् जीवन से। वरम प्राण परित्यागो मान भंगेन जीवना अर्थात जीवन से अपमानित होने से प्राण का परित्याग करना अर्थात प्राण त्याग देना वरम श्रेष्ठ है। अर्थात जीवन से अपमानित होने से प्राण का त्याग कर देना ही श्रेष्ठ है। प्राण त्यागे क्षणम दुखम अर्थात प्राण त्यागने से क्षणम दुखम, एक क्षण के लिए दुख होता है, एक क्षण के लिए तकलीफ होती है। मान भंगे अपमानित होने से दिने दिने, देखिए बच्चों यहाँ दिने दिने में अव्ययी भाव समास है, दिने दिने प्रतिदिने अर्थात प्रतिदिन, मान भंगे अपमानित होने से प्रतिदिन दिनों दिन हमें अपना प्राण त्यागने के बराबर दुख मिलता है। अर्थात यदि जीवन से अपमानित होने से प्राण का त्याग कर देना ही श्रेष्ठ है, क्योंकि प्राण त्यागने से एक क्षण के लिए दुख होता है और अपमानित होने से दिनों दिन प्रतिदिन हमें दुख होता है। अब हम आठवें श्लोक को देखते हैं। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, तस्मात् तद्देव वक्तव्यं वचने का दरिद्रता। प्रियवाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, तद्देव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। प्रिय वाक्य अर्थात मधुर वचन, तुष्यंती प्रसन्न होते हैं, जंतवः प्राणी, दरिद्रता गरीबी। प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य बोलने से, प्रिय वाक्य प्रदान करने से सर्वे तुष्यन्ति जंतवः, सभी जंतु, सभी जीव तुष्यन्ति संतुष्ट होते हैं, प्रसन्न होते हैं। अर्थात प्रिय वाक्य बोलने से सभी जीव संतुष्ट होते हैं, सभी जीवों को खुशी मिलती है। तस्मात् तद्देव, तस्मात् धन, तत् धन एव। देखिए बच्चों, यहाँ तस्मात् धन तत् धन एव, यहाँ पर तस्मात् धन तत् यहाँ संयोग हुआ है और तत् धन एव यहाँ व्यंजन संधि है। तो तस्मात् तद्देव अर्थात वैसा करने से ही, वक्तव्यम बोलने से, वचन में, वचन में का दरिद्रता, क्या दरिद्रता है, क्या गरीबी है। अर्थात प्रिय वाक्य बोलने से कैसी कंजूसी, कैसी गरीबी और कैसी दरिद्रता। कहने का अर्थ है कि हमें हमेशा प्रिय वाक्य बोलना चाहिए, प्रिय वचन बोलना चाहिए। हमें ऐसे वचन कभी नहीं बोलना चाहिए जो अप्रिय हो। अर्थात हमें हमेशा प्रिय वाक्य ही बोलना चाहिए जो सभी को संतुष्ट करे, सभी को प्रसन्नता दिलाए। अब हम देखते हैं नौवें श्लोक को। दुष्टा भार्या सठं मित्रं भृत्यश्च उत्तरदायकः ससर्पे च गृहे वासो मृत्युरेव न संशयः। दुष्टा भार्या शठं मित्रं भृत्यश्च उत्तरदायकः ससर्पे च गृहे वासो मृत्युरेव न संशयः, मृत्युरेव न संशयः। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। दुष्ट भार्या, दुष्टा भार्या अर्थात दुराचारिणी स्त्री, शठम मित्रम दुष्ट मित्र, भृत्यश्चोत्तरदायकः। भृत्यः धन च धन उत्तरदायकः। भृत्य धन च यहाँ विसर्ग संधि है और च धन उत्तरदायकः यहाँ गुण स्वर संधि है और उ को ओ हो गया है। तो भृत्य धन च धन उत्तरदायक। भृत्यश्च उत्तरदायकः का अर्थ होता है जवाब देने वाला नौकर। यहाँ इस श्लोक के अर्थ को देखते हैं। दुराचार दुष्टा भार्या शठम मित्रम, अर्थात दुराचारिणी स्त्री, चरित्रहीन स्त्री, शठम मित्रम, दुष्ट मित्र, भृत्यश्च उत्तरदायकः, भृत्यः च उत्तरदायकः, और जवाब देने वाला नौकर। सर्पे च और सांप गृहे वासो घर में निवास करते हैं। मृत्युरेव मृत्युरेव, मृत्यु धन एव, यहाँ भी विसर्ग संधि है। मृत्यु ही न, नहीं, संशय संदेह है। अर्थात जिस घर में दुराचारिणी स्त्री, दुष्ट मित्र, जवाब देने वाला नौकर और सांप निवास करते हैं, उस घर में मृत्यु होने में कोई संदेह नहीं है। अर्थात उस घर में रहने वाले व्यक्तियों की मृत्यु निश्चित है। अब हम दसवें श्लोक को देखते हैं। मूलम भुजंगै शिखरं पल्वंगै शाखा विहंगै कुसुमानि भृंगै आसेव्यते दुष्टजनैः समस्त्रैन् चन्दनं मुञ्चति शीतलत्वं मूलं भुजङ्गै शिखरं पल्वङ्गै शाखा विहङ्गै कुसुमानि भृङ्गै आसेव्यते दुष्टजनैः समस्त्रैन् चन्दनं मुञ्चति शीतलत्वम्। अर्थात यहाँ कुछ कठिन शब्दों के अर्थ हम देख लेते हैं। मूलम मूलम का अर्थ होता है जड़, भुजंगई सर्पों से, शिखरम चोटी, पलवंगई बंदरों से, शाखा डाल, विहंगई पक्षियों से।
भृंगैः भ्रमरों से आसेव्यते, सेवित होता है, आश्रय लिया जाता है। दुष्ट जनई दुष्ट जनों से मुंचती छोड़ता है शीतल त्वम शीतलता को। यहाँ शीतल और त्व जो है प्रत्यय लगा हुआ है, शीतलत्वम, शीतल धन त्व प्रत्यय का उपयोग किया गया है। मूलम भुजंगै शिखरम पलवंगै। जिस वृक्ष के, देखिए बच्चों, चित्र में चंदन का वृक्ष दिखाया गया है पहले चित्र में, और दूसरे चित्र में चंदन के वृक्ष पर सांप लपटे हुए हैं, लिपटे हुए हैं सांप। तो यहाँ यह बताया जा रहा है कि जिस वृक्ष के मूलम भुजंगै, जिस वृक्ष के जड़ में सांप लिपटे होते हैं या जिस वृक्ष के जड़ को सर्पों के द्वारा शिखरम पलवंगई, अर्थात उस वृक्ष के चोटी को, उस वृक्ष के ऊपर बंदरों के द्वारा शाखा विहंगई, वृक्ष की टहनियों को, शाखाओं को विहंगई, पक्षियों के द्वारा कुसुमानी कुसुमानी का अर्थ है फूलों को, भृंगई, भौरों के द्वारा। आसेव्यते दुष्ट जनई समस्तैर्न। यहाँ पर समस्तैर्न का अर्थ है समस्त नहीं, समस्त नहीं के द्वारा, अर्थात समस्तैः धन न विसर्ग संधि है। आसेव्यते सेवित किया जाता है, सेवन किया जाता है, उपयोग किया जाता है दुष्ट जनैः, दुष्ट लोगों के द्वारा समस्त न, अर्थात जिस चंदन के वृक्ष के जड़ को सांप के द्वारा, चोटी को, अर्थात उस वृक्ष के ऊपर बंदरों के द्वारा, शाखा को, टहनी को, पक्षियों के द्वारा, फूलों को, भौरों के द्वारा आदि दुष्ट जनों के द्वारा, आदि समस्त दुष्ट जनों के द्वारा आसेव्यते सेवन किया जाता है, उपयोग किया जाता है। चंदनम मुंचति शीतलत्वम, शीतल फिर भी चंदन का वृक्ष शीतलता को नहीं छोड़ता है, अर्थात फिर भी चंदन का वृक्ष अपने से शीतलता ही प्रदान करता है। अर्थात उसी तरह सज्जन व्यक्ति भी निरंतर सत्कार्य ही करते रहते हैं। अर्थात हमें इनसे, इस चंदन के वृक्ष से, जिस तरह चंदन का वृक्ष अपने सद्गुणों को दिखाता है, प्रदर्शित करता है, अपनाए रखता है, शीतलता को प्रदान करता है, उसी तरह हम, हमारी भी संगति चाहे कैसी भी हो, हमें भी अपने सद्गुणों को संजो कर रखना है और कभी भी दुर्गुणों को अपने में आने नहीं देना है और हमेशा सद्गुणों को ही अपने में समेटे रखना है और दूसरों के सामने भी अपने सद्गुणों को दूसरों को भी प्रदर्शित करना है और अपने व्यवहार में लाकर दूसरे बच्चों को भी यही सद्गुण को ही सिखाना है। चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ के अभ्यास को देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, सभी बच्चे आप अपना माइक ऑन कर लीजिए या चैट चैट बॉक्स में भी आकर अप, अपना उत्तर दे सकते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित श्लोक का हिंदी में व्याख्या कीजिए। विद्यार्थी सेवकः पान्थः क्षुधार्तो भयकातरः भंडारी प्रतिहारी च सप्त सुप्तान प्रबोधयेत्। आप में से कोई भी इस श्लोक का अर्थ बता सकते हैं? बताने का प्रयास कीजिए। चलिए इस श्लोक का अर्थ मैं एक बार पुनः आप लोगों को बता देती हूँ। विद्यार्थी सेवकः पांथो पांथ क्षुधार्तो भय कातरः। विद्यार्थी सेवक, राहगीर और भूखा व्यक्ति तथा डरा हुआ व्यक्ति भंडारी प्रतिहारी च सप्त सुप्तान प्रबोधये। भंडारी और प्रतिहारी अर्थात भंडार गृह की रक्षा करने वाला रक्षक तथा रक्षक द्वारपाल, इन सातों को सोते हुए से जगा देना चाहिए। विद्यार्थी, सेवक, राहगीर, भूखा व्यक्ति, डरा हुआ व्यक्ति, भंडार गृह का रक्षक तथा द्वारपाल, इन सातों को सोते हुए से जगा देना चाहिए, क्योंकि यदि वे सोते रहेंगे तो वे अपने कार्य को पूरा नहीं कर पाएँगे। चलिए बच्चों, अब हम दूसरे प्रश्न को देखते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित पदों का संधि विग्रह कर नाम लिखिए। क, काकोपी। बच्चों, पाठ के श्लोक के अर्थ को समझाते समय मैंने इसके विग्रह को, संधि विग्रह को बताया था। आप थोड़ा ध्यान लगाइए। काकोपी, बिल्कुल सही जवाब। काकोपी का संधि विग्रह होगा काकः धन अपि। यहाँ विसर्ग संधि है। ख स्वोदर पूर्णम। इसका संधि विग्रह बताइए। स्व धन उदर पूर्णम। यहाँ गुण स्वर संधि है, उ को ओ हो गया है। ग प्रश्न, पंचमश्चैव। बहुत अच्छा। पंचमः धन च धन एव। पंचमा धन च में विसर्ग संधि है और च धन एव में वृद्धि स्वर संधि है। घ, घ प्रश्न, विद्यार्थी। बच्चों, यह तो बहुत ही सरल है, आप सभी इसका जवाब दे देंगे। विद्यार्थी का संधि विग्रह क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब, विद्या धन अर्थी। यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है। अंगा प्रश्न है, जन्मभूमिश्च। इसका संधि विग्रह क्या होगा बच्चों? बिल्कुल सही, जन्मभूमि धन च। यहाँ भी विसर्ग संधि है। प्यारे बच्चों, आप इस पाठ को, इस पाठ के श्लोक के अर्थ को, भाव को निश्चित रूप से आप ग्रहण किए और इससे प्राप्त ज्ञान को आप सभी अपने व्यवहार में लाने का प्रयास करें और जिससे आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचने में निश्चित रूप से ये मददगार साबित होंगे। और इतना कहकर मैं अपने वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद। सर्वेभ्यो नमो नमः।